हाय फ्रेंड्स, आज हम pyaj k pakode बनाने जा रहे हैं। अगर आप इस ट्रिक के साथ पकौड़े बनाएंगे तो आपके पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। यहाँ पे हमने आधा किलो pyaj काट के ले लिया है, उसको बारीक काटना है। उसके बाद हमने यहाँ पे लगभग पाँच छः बड़े चम्मच besan और दो बड़े चम्मच aararot ले लिया है, एक चम्मच ajwain, एक चम्मच बड़ा आ, लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच namak, एक चम्मच garam masala powder, एक चम्मच haldi powder, एक चम्मच dhaniya powder। इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और pyaj को मसलते हुए मिक्स करना है, जिससे वो pyaj जो है थोड़ा जो चिपका हुआ है उसका जो लेयर है वो अलग हो जाए। इन सबको हमने देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रखेंगे। तेल हमारा गरम हो चुका है, उसमें हम इसको एकदम चिपका के नहीं, थोड़ा ऐसे फैला हुआ सा ही काट काट के डाल देंगे और इसी तरीके से हम पूरा डाल लेंगे अपनी कढ़ाई में और इसको हम अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे हमने जितना हमारे तेल में आ सकता था उतने पकौड़ों को हमने डाल दिया है कढ़ाई में और इसको पलट लेंगे। थोड़ी देर उसको पकने के बाद हम इसको पलट के अच्छे से पका लेंगे। इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक चलाते हुए पका लेना है, क्योंकि जिससे हमारा पकौड़ा जो है वो खूब क्रिस्पी बने। तो यहाँ पे हमारा जो पकौड़ा है देखिए थोड़ा सा रेड होने लगा है, सुनहरा सुनहरा सा दिख रहा है। थोड़ी देर उसको और चलाते हुए पका लेंगे और हमारा जो पकौड़ा है लगभग बन के तैयार है। उसको हम एक प्लेट में खाली कर लेंगे। aararot डालने की वजह से हमारा पकौड़ा जो है वो खूब क्रिस्पी बन के तैयार होता है। फ्रेंड्स, अगर ये recipe आप ट्राई ज़रूर करिएगा। अगर आपको हमारी recipe पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करें। Thank you.